आज के वडियो में हम बात करेंगे WhatsApp के इंट्रेस्टिंग फ्यूचर के बारें तो वीडियो काफे इंट्रेस्टिंग होने वाला है तो गाईस फॉर्स फ्यूचर आता है Multi-Device Supported अभी आप अपने अलग-अलग डिवाइस में Same WhatsApp चला सकते एकी टाइम पर और आपको जिस डिवाइस में Enable करना है उसमें Simply 3.0 पर क्लिक करके Existing Account को Scan करना है Second future है Photo Quality बहुत बार इसा होता है हम किसी को Photo Send किरें और उसकी Quality काफी ज़्यादा खराब हो जाते है तो आप अभी HD Quality में Photo Send कर सकते हैं तो काफी Interesting future है Third future आता है Chat Lock on WhatsApp Simply आपकी उसकी डिवाइस में जाने का है Chat Lock पे क्लिक करने का है और Chat Lock को Enable करना है तो गाइस जैसे ही आप Fingerprint Sensor Activate कर दोगे आपका Chat Lock एक्टिव हो जाएगा तो गाइस आप देख सकते हो Chat Lock ही जो Activate हो चुका है For future की बात करे Message Edit बहुत बार ऐसे होता है आप किसी को कुछ भी खलती से बेज देते हो और आपको Delete for Everyone करना पड़ता है पर आप अभी Edit कर सकते हो Simply आपको प्रेस करना है Three dot पे क्लिक करने का है Edit पे क्लिक करने का है और आपको जो भी टाइप करना है आप टाइप कर सकते हो और बेज सकते हो तो गाइस ये भी काफी Interesting future मुझे लगा Next future के बारे में बात करें तो next future है Transfer Chat काफी Interesting है बहुत बार ऐसा होता है कि हम device change करते और chat हमें दूसरे device में चाहे तो हम backup करते है तो अभी Transfer Chat से आप easily अपने device की chat डूसरे device में ले सकते हो सिर्फ scan करना है आपको Next future आता है अपने आप से बात करना तो ये भी काफी Interesting future मुझे लगा इसका advantage ये है आप किसी का भी number टाइप कर दीजे और उसको आप easily message कर सकते हो without उसका number save के रिमिना सिर्फ आपको उस number पर क्लिक करना है chat with message पर क्लिक करना है और आप easily उसको message कर सकते हो Next future आता है video recording आपको voice recording को tap करना है video recording को hold करके आप video record कर सकते हो और आप easily उसको बेज सकते हो जो भी आपको बेजना है वो तो ऐसे ही amazing video के लिए हमारे channel को subscribe कीजे और अपने दोस्तों को भी ये video share कीजे अगर आपको किसी को ब्लॉक करना है तो उसके chat में जारके आपको नीचे scroll करके ब्लॉक करना है जैसे ये आप उसको ब्लॉक करेंगे वो आपको message नहीं कर पाएगा आपको message शो नहीं होगे next future की बारे में बात करें तो आपको setting में जाना है setting में जानी की बात आपको storage and data पे click करना है और आपको when using mobile data photo को unselect करना है आप इन सभी को unselect कर दीजिए ok press कर दीजिए और connected wifi उसको भी सब unselected कर दीजिए जैसे ही आप unselected करेगे आपका automatically photo video download नहीं हो पाएगा तो ऐसे ही amazing video के लिए हमारे channel को subscribe कीजिए तो चलो गईस मिलते हैं अगले video में